जो अपने दुखद स्थितियों में अपने आप को संभालते हैं या दूसरों के भी जीवन में दुखद स्थितियां देखें और उस समय वो आगे आकर सहयोगी बन जाएं, तो माना जाता है कि इस व्यक्ति के अंदर कोई ऐसा गुण जो आज दिखाई देता है उसमें आज की या कभी ना कभी की कोई भूमिका तपस्या की है जरूर, नहीं तो बहुत जल्दी घबरा जाते हैं लोग। तो ये सीखिए। और समय तो हम लोगों का निकल ही रहा है, लेकिन अगर अच्छी तरफ निकले तो कितनी अच्छी बात है। हम लोग पूरे वर्ष में एक बार चांद्रायण तप करने के लिए हिमालय में बुलाते हैं, और वो भी धौलाधार की पहाड़ियों के बीच मनाली क्षेत्र में व्यास नदी के तट पर ये एक साधना चलती है जिसमें चांद्रायण तप करने के लिए बुलाया जाता है। और दूसरा चांद्रायण तप करने का अवसर मिलता है, खासतौर से उस समय करना चाहिए जब नवरात्रों का अवसर चल रहा हो या फिर जब पूर्णिमा का अवसर हो। पूर्णिमा भी शरद पूर्णिमा, शरद पूर्णिमा के समय में अगर आप करते हैं तो उसका बहुत बड़ा लाभ होता है। हालांकि उस समय में लक्ष्मी साधना की जाती है। और ये ध्यान रख लेना, ये ऐसी चीजें नहीं है कि बोर हो जाए आदमी, दुखी हो जाए व्यक्ति, या ये लगे कि मैं तो नहीं कर पाऊंगा। आप आसानी से कर सकते हैं। ये Guru के ऊपर होता है कि वो आपको किस तरह से लेकर चलता है। इसलिए आप एक बार Guru के निर्देशन में शुरुआत तो करें, सब आसान हो जाएगा। और अगर घर में ही आप मन में ही कठिन मान लिया तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। इसलिए ये निवेदन करना चाहता हूं कि ये छोटे छोटे तप जो हमारे देश की परंपरा रही है, ये तप आपको शक्तिशाली बनाते हैं। अब अगले तप के बारे में बताते हैं। कृष्ण भगवान ने एक वाणी का तप कहा है। अनुद्वेगकरम वाक्यम सत्यम प्रियहितम च यत् स्वाध्याय अभ्यसनम चैव वांग्मयम तप उच्यते। अब इसके बारे में सुन लीजिए। कृष्ण भगवान कहते हैं शरीर के तप के बाद में अगला तप आता है वाणी का तप। अब ये वाणी का तप क्या है, इसे भी जरा जान लीजिए। वाणी का तप कहलाता है कि जब आप अपनी वाणी को, जिह्वा को, अपने बोलने के अंदाज को आपके व्यवहार को आप नियंत्रित करते हैं, इसे आप साधते हैं। पूरी दुनिया में व्यक्ति के जीवन की सफलता का एक बहुत बड़ा भाग इस पर भी निर्भर करता है कि आपका लोक व्यवहार कैसा है, आपका संसार के साथ, दुनिया के साथ व्यवहार कैसा है। इसको पब्लिक रिलेशन कहते हैं, PR। आपका PR कैसा है, पब्लिक रिलेशन, लोक व्यवहार, जनता से, समाज से आप किस तरह व्यवहार करते हैं। तो इसको ये माना गया है कि व्यक्ति के सफलता में 40% भाग उसके लोक व्यवहार पर भी निर्भर करता है। अगर उसका लोक व्यवहार बहुत अच्छा है तो उसकी सफलता में 40% तो इसी की भूमिका होती है, इसी ने उसको ऊंचा उठाया है। इसलिए लोक व्यवहार आना चाहिए, और वो लोक व्यवहार तब आएगा जब आपको ठीक ढंग से अपनी वाणी का प्रयोग करना आ जाए। कहाँ चुप रहना है, कहाँ बोलना है, कितना बोलना है, कैसे बोलना है। Thanks करने में कभी देर मत करना, और किसी को उलाहना देना हो तो जितनी देर हो सकती देर जरूर कर लेना। किसी पर गुस्सा करना हो तो जितना टाल सकते हैं टाल लेना, लेकिन अगर किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट देने का आप कारण बन सकते हो तो जितना जल्दी बन सको जरूर बनो। किसी की तारीफ अच्छे ढंग से करने का मौका मिले तुरंत कर देना। कमियां निकालने के लिए भले ही देर कितनी भी हो जाए, लेकिन हम करते बिल्कुल उल्टा है। हमें अगर किसी को गाली देनी हो तो महीने की योजना नहीं बनाएंगे, अगले महीने इस दिन शुभ मुहूर्त में आएंगे, चार गाली सुना के जाएंगे। ऐसे कोई सोचता है क्या? उसे लगता है शुभ मुहूर्त यही है। जितना सुना सकते हैं सुनाएं, जितना बुरा कर सकते हैं अभी कर दें। वाणी का क्या संयम होना चाहिए? अब कृष्ण भगवान के शब्द सुनिए आप। पहला शब्द उन्होंने कहा अनुद्वेग करम वाक्यम। आपके वाक्य मतलब वाणी से निकलने वाले शब्द अनुद्वेग करम, भड़काऊ नहीं होने चाहिए, शांति देने वाले होने चाहिए। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, और उनको शीतल करे और आप भी शीतल होए। लेकिन हम ऐसी वाणी बोलिए तुरंत झगड़ा होए।
ऐसी वाणी बोलिए तुरंत झगड़ा होए और उससे मत टकराइए जो खुद से तगड़ा होए। कमजोर मिल जाए लड़ मरो, और अगर अपने से मजबूत दिखाई दे तो हाथ जोड़ के निकल जाओ पतली गली से। झगड़ालू स्वभाव या वाणी की कटुता या टोंट कसना या कमियां निकालना, ये सब वो चीजें हैं जो आपके आकर्षण को कम कर देती हैं। चेहरे की सुंदरता तो अलग बात है, वो ज्यादा देर तक रहती भी नहीं। अगर स्वभाव की सुंदरता है वही दिलों को जीतेगी और वही रिश्तों को बनाए रखेगी, उसी से सब कुछ चलेगा। चेहरे को सुंदर बनाने के लिए तो ब्यूटी पार्लर है, लेकिन अंतःकरण को सुंदर बनाए रखने के लिए भी ब्यूटी पार्लर है, उसका नाम सत्संग है। ये जो सत्संग है ये भी एक ब्यूटी पार्लर है। यहाँ जरूर आना, और यहाँ से चेहरे को तो सुंदर नहीं बनाया जाता, लेकिन आपके भीतर जरूर सुंदर बना दिया जाएगा। लेकिन इधर की तरफ तो तब आते हैं जब ऐसे पक्के घड़े हो चुके होते हैं कि अब कोई सुधार करें तो संभव नहीं, माथे पे लिखा हुआ हम नहीं सुधरेंगे। और कुछ वे होते हैं जो दूसरों को सुधारने में पूरी ताकत लगा रहे होते हैं। वो विज्ञापन आता था ना, सारे घर के बदल डालूंगा। अब वैसी विज्ञापन की बात नहीं, वैसा दिमाग में बहुत लोग भावना भर के रखते हैं, सबको बदल के छोड़ूंगा, सुधार के छोड़ूंगा, बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोई सुधरने वाला नहीं है। जब आप अपने आप को नहीं बदलना चाहते तो दूसरे कैसे बदलेंगे? इसलिए दूसरे का ठेका मत लीजिए। अगर शुरुआत कर सकते हैं तो खुद से करना शुरू कर दीजिए, और कमियां भी नहीं, कमियां भी मत निकालिए। उर्दू के शायर की एक बड़ी प्यारी पंक्ति है कि तू जो औरों की तरफ करता है अंगुष्ठ नुमाई, उंगली उठाना, तू जो औरों की तरफ करता है अंगुष्ठ नुमाई, देख तीन झुकी हैं तेरी तरफ, तीन उंगलियां पहले तेरी तरफ उठी हुई हैं, इसलिए उंगली मत उठा, कमियां मत निकाल। और कमी निकालने वाला कभी आदर नहीं पाता। आपने देखा होगा कि दर्जी सुई और कैंची का प्रयोग किसी भी कपड़े को तैयार करने में, ड्रेस बनाने में प्रयोग करता है, लेकिन कैंची को हमेशा पाँव के नीचे दबा के रखता है, सुई को कभी नीचे नहीं रखेगा। उसे या तो अपनी टोपी में या कैप में या कॉलर में लगा लेगा, ऊपर कहीं रख देगा, सुई को नीचे नहीं रखता। कैंची को पाँव के नीचे दबा के रखता है क्योंकि बार बार जरूरत पड़ती है उसकी, और इधर उधर कपड़ों में उलझी रह गई तो लग जाएगी। तो उससे किसी ने पूछा कि ऐसा कैसे करते हो कि पाँव के नीचे कैंची दबा के रखते हो? बोले सीधी सी बात है, जिसका काम काटने का, टुकड़े बनाने का, दो जुड़े हुए को अलग करने का है, उसे तो पाँव के नीचे ही दबाया जाता है, और जो जुड़े हुए को मिला दे उसको कॉलर में लगाया जाएगा या टोपी में लगाया जाएगा, गले लगाया जाएगा, सम्मान दिया जाएगा। जो जोड़ने का काम करेगा इज्जत तो वही पाएगा, जो काटने का काम करेगा उसे तो दबाया ही जाएगा। ये तो हो गई दर्जी की बात, लेकिन अगर देखें जिंदगी में वास्तविकता तो यही है कि जिन्होंने भी जोड़ने की कोशिश की होगी उन्हीं का सम्मान दुनिया में रहा है, और जिन्होंने दूसरों के घर में शकुनी और मंथरा का काम करके घरों को तोड़ा हो उनको कभी सम्मान नहीं मिला। कृष्ण भगवान ये कहते हैं कि वाणी को भड़काऊ मत बनाओ, आग लगाओ मत बनाओ, जो दिलों को जोड़ दे ऐसी वाणी बनाना ये भी तप है। फिर वो कहते हैं वाणी प्रिय होनी चाहिए, हितकारी होनी चाहिए, लेकिन झूठ बोलने वाले और चमचागिरी करने वाले वो तो बहुत प्रिय वाणी बोलते हैं और बड़े हितैषी लगते हैं, और सबसे ज्यादा चूना वही लगाते हैं ना। वो दुकानदार से जब पूछते हैं ना आप, भाई साहब कुछ ज्यादा तो नहीं लगा रहे आप? नहीं, आपको ज्यादा नहीं लगाएंगे, ज्यादा दाम नहीं लगाएंगे, उसका सीधा मतलब था ज्यादा चूना नहीं लगाएंगे। मीठा मीठा बहुत बोलते हैं, लेकिन जो जितना मीठा बोले वो हितकारी है या नहीं, बहुत कम लोग हितकारी मिलते हैं। कृष्ण भगवान ने एक शर्त रखी, सत्यम प्रिय हितम चयत, तुम्हारा बोलना मीठा भी हो, हितकारी भी हो, लेकिन सच भी होना चाहिए। अगर वाणी में ये चीज आ गई तो आप सफल कहलाएंगे। नीतिकारों ने एक बड़ा अद्भुत शब्द लिखा, वो आपको भी पसंद आएगा। उन्होंने लिखा कि यदि तुम चाहते हो कि दुनिया तुम्हारे प्रति आदरवान बन जाए, सम्मान वाली बन जाए, तो अपनी जीभ रूपी गऊ को खूंटे से बांध कर रखो।
अपनी जीभ रूपी गऊ को खूंटे से बांध कर रखो, क्योंकि ये दूसरे के मान की हरी भरी खेती को उजाड़ने के लिए हर समय लालायित रहती है। बड़े प्यारे शब्द है। तुम्हारी से मतलब किसी की वाणी रूपी गौ दूसरे के मान सम्मान की हरी भरी खेती को उजाड़ने के लिए हर पल तैयार बैठी रहती है। इसलिए इस गौ को, इस वाणी को खूंटे से बांध कर रखो, मतलब नियंत्रित रखो, कंट्रोल रखो, क्योंकि हम बिना जाने बिना समझे किसी के लिए भी कुछ भी बोलने को तैयार हो जाते हैं। जज भी फैसला देगा तो दोनों पक्षों को तो सुनेगा। हम लोग तो ऐसे कमाल के जज हैं कि जानते भी नहीं, दूसरे पक्ष को सुना भी नहीं, और उससे पहले ही दूसरे को फांसी पे लटकाने को तैयार बैठे हुए हैं, अपने घर से मसाला लगाने को तैयार बैठे हैं। बचिए। निंदा चुगली करना छोटा मोटा पाप कर्म नहीं है। यही तो है जिसके कारण आपको मानसिक अशांति रहती है, आपकी नींद भागती है, आपके घर का चैन भागता है। निंदा चुगली में रुचि मत लो। सार में हम ये कहें कि पूरी दुनिया में अशांति के कारण कितने भी रहे होंगे, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा कारण है कि हम अपने घरों के अंदर, अपने व्यवहार के अंदर ये दोष बहुत बड़ा लेकर बैठे हुए हैं। ये मंथरा और शकुनी वाली भूमिका है, इससे अगर बच सकते हैं तो जरूर बचना चाहिए। कृष्ण भगवान ने एक शब्द और कहा, स्वाध्याय अभ्यसनम चैव। आपको अच्छे ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए। आपकी वाणी में शास्त्र बोलने लग जाए, आपकी वाणी में कुलीनता झांकने लग जाए, क्योंकि जब भी आप बोलते हैं तो अपने खानदान और अपने खून का परिचय देते हैं। आपका क्या खानदान है, आपका कुल क्या है, आपके परिवार के लोग क्या हैं, आपकी परवरिश कैसे हुई, ये आपके व्यवहार से तो पता लगता है। डेल कार्नेगी ने इस पर बहुत लिखा, लोक व्यवहार पर, और अगर आपको रुचि हो तो लोक व्यवहार पर जो है डेल कार्नेगी की पुस्तक जरूर पढ़ना, आपको अच्छा लगेगा। उस व्यक्ति ने मेहनत की, हालांकि मुझे लगता है 90 से 100 वर्ष गुजर गए होंगे उस व्यक्ति ने लिखे हुए, लेकिन जितना लिखा अद्भुत लिखा।
युवा शक्ति का अगर सही ढंग से प्रयोग किया जाए तो वो इतिहास रच सकती है। युवा स्वयं के निर्माण के साथ साथ अपने परिवार का, समाज का और राष्ट्र का निर्माण करें और साथ ही एक ऐसी नई सभ्यता लाए जिससे उज्जवल भविष्य के साथ समस्त मानवता के उत्थान के लिए भी कार्य किए जा सकें। युवाओं में अपनी संस्कृति, Sanskar को जागृत करने की परिकल्पना को साकार करने के उद्देश्य से परम पूज्य गुरुदेव sudhanshuji maharaj एवं Dr Archika दीदी की पावन उपस्थिति में युवा जीवन अभ्युदय का आगाज आगामी 3 अगस्त को दिल्ली स्थित आनंद धाम में होने जा रहा है, जिसमें बच्चों के द्वारा प्रतियोगिताएं, सेमिनार तथा पूज्य महाराज श्री एवं दीदी जी के साथ युवा सम्मेलन का आयोजन होगा तथा 4 अगस्त को सांस्कृतिक कार्यक्रम, pravachan, पुरस्कार वितरण तथा युवा अभ्युदय अचीवमेंट अवार्ड के साथ कार्यक्रम का विधिवत समापन होगा। ये कार्यक्रम युवाओं का है, युवाओं के लिए है और युवाओं के द्वारा ही आयोजित है। तो आइए आप भी हमारे साथ जुड़कर नई ऊर्जा, नई सोच, नव संकल्प, नया पथ रखने वाले नव भारत का नव निर्माण करें।